तो गर्भवती महिला के साथ गैंग रेप करने वाले जो कुकर्मी लोग थे और उसको माफ करने वाली कमेटी में भाजपा के नेता थे और वो उनको जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल कर किस तरीके से उसको माफ कर दिया गया। क्या अगर उस भाजपा विधायक की घर की वो महिला होती तो क्या भाजपा विधायक ऐसा करते? सवाल है कि भाजपा के जो प्रदेश उपाध्यक्ष है, जिसके द्वारा चकलाघर मेघालय में चलाया गया, जहां 400 शराब की बोतलें, 500 अनयूज्ड कंडोम, उसके बावजूद छह नाबालिग लड़कियां, जेलेटिन, डेटोनेटर बरामद हुआ, कोई भाजपा का नेता नहीं। अरे वो लड़कियां नहीं हैं। प्रधानमंत्री जी चूंकि पारिवारिक आदमी नहीं है, उनका घर परिवार नहीं है। अगर होता एक शादीशुदा आदमी, एक पारिवारिक आदमी ही परिवार की व्यथा को समझ सकता है। कमाइयों में कमी हुई, बेरोजगारी 45 साल के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया, और अब अब आटा पर जीएसटी लगा दिए, दही पर लगा दिए, छाछ पर लगा दिए। मतलब वो तो आप प्रधानमंत्री जी कह रहे थे ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, तो आप हमको क्यों नहीं खाने दे रहे? आप नहीं खाने देते तो रामदेव को रोकते, आप विजय माल्या को रोकते, नीरव मोदी को रोकते, ऋषि अग्रवाल को रोकते, बधवा ग्रुप वाले को रोकते, तो उसको तो खाने भी दिया और पैक करा के ले जाने भी दिया, तब तो आपने रोका नहीं। तो शुक्र है कि मोदी जी बाकी के जो छः घंटे हैं जो मोदी जी काम नहीं करते, नहीं तो आज हमारी चड्डी बिक गई होती, हम पेड़ के पत्ते पहन रहे होते, हम जंगली जानवरों के शिकार कर रहे होते, हम पत्थरों को रगड़ कर माचिस की जगह आग पैदा कर रहे होते। ऐसा नहीं होता ना। आप अगर 18-18 घंटे काम करते हैं तो आपसे तो बेहतर मनमोहन सिंह जी थे कि उनके समय में देश जो था विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था थी। हमारी गिनती अमेरिका से हो रही थी, जापान से हो रही थी, हम उसको टक्कर दे रहे थे, हम तो बांग्लादेश से पीछे हो गए। तो आपका 18 घंटा मेहनत करने का क्या फ़ायदा?
नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं Janhit Awaz. आज हमारे साथ हैं PANKaj SHRIVASTAV जी, तो उन्हीं से जानते हैं जिस तरीके से देश में महंगाई का मुद्दा इतना गरमाया हुआ है, लगातार एक दलित मासूम को मार दिया जाता है, उसके बाद सरकार चुप बैठी होती है, लेकिन वही जब उसी राजस्थान में कन्हैया लाल जैसी की हत्या हो जाती है तो यही सरकार हू हल्ला मचा देती है और उसके जो नेता हैं वो यहाँ पर सड़कों पर दंगा फसाद तक करने लगते हैं और गोली मारो डैश डैश तक बोलने लगते हैं। तो सर ये सब क्या चल रहा है कि एक, एक ही जगह पर दो हत्या इस तरीके की होती हैं, लेकिन कन्हैया लाल जैसे के लिए जो वहाँ से आते हैं टेलर जो थे राजस्थान से, तो उनकी हत्या के लिए तो यहाँ पर पूरा संसद मार्ग भर जाता है, लेकिन एक दलित की हत्या होती है तो आप देख ही रहे हैं किस तरीके से होता है।
देखिए, यूपी में भी घटना हुई कि बच्चे को मुंह में लाठी डालकर मार दिया गया।
हम्म,
आपने तीन सौ रुपया के अभी फेसबुक सब पर ही देखा था हमने कि तीन सौ रुपया फीस नहीं भरने के कारण उसकी इतनी पिटाई हुई टीचर के द्वारा कि बच्चे की मौत हो गई। ये दुखद बात है, ये बेहद शर्मिंदगी वाली बात है कि आज़ादी के पचहत्तर साल हो जाने के बावजूद हम कहाँ खड़े हैं। हम आज भी जाति और धर्म के लिए लड़ रहे हैं, जहाँ हमें इंसानियत के लिए लड़ना चाहिए। मेरे हिसाब से दुनिया में सिर्फ दो जाति है, एक स्त्री, दूसरा पुरुष। एक धर्म है इंसानियत का, पंथ अलग है। आप जिस भी धर्म के मानने वाले लोग हों, किसी में भी मानवता को शर्मसार करने की इजाज़त नहीं है। फिर कौन लोग हैं जो धर्म को आर लेकर इस तरीके के कुकर्म को अंजाम देते हैं? लड़ाई देखिए, कहीं भी किसी भी स्टेट में हो, लड़ाई सबको लड़नी चाहिए और मानवता के नाम पर, इंसानियत के नाम पर एक होकर लड़ना चाहिए, किसी भी पार्टी की सरकार हो। सबसे बड़ा सवाल उठता है कि हम आजकल ये नहीं, बहुत दिन से ये देख रहे कि एक तरह देखिए, प्रधानमंत्री जी जिस दिन लाल किला के प्राचीर से झूठ बोल रहे थे, नारी सम्मान की बात कह रहे थे, प्रधान वही प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री रहते हुए कभी भी कठुआ में जो आसिफा के साथ हुआ, तब भाजपा के लोग क्या कर रहे थे? जो बिकलिस बानो के के साथ जो हुआ, उनके पूरे परिवार के साथ जो हुआ, जो पाँच महीने की गर्भवती थी थी तो वो महिला ही, देश की बेटी थी, थी। तो गर्भवती महिला के साथ गैंग रेप करने वाले जो कुकर्मी लोग थे और उसको माफ करने वाली कमेटी में भाजपा के नेता थे और वो उनको जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल कर किस तरीके से उसको माफ कर दिया गया। क्या अगर उस भाजपा विधायक की घर की वो महिला होती तो क्या भाजपा विधायक ऐसा करते? सवाल है कि भाजपा के जो प्रदेश उपाध्यक्ष है, जिसके द्वारा चकलाघर मेघालय में चलाया गया, जहां 400 शराब की बोतलें, 500 अनयूज्ड कंडोम, उसके बावजूद छह नाबालिग लड़कियां, जेलेटिन, डेटोनेटर बरामद हुआ, कोई भाजपा का नेता नहीं। अरे वो लड़कियां नहीं हैं जिसे आपका नेता चकलाघर चला रहा है। आप किस धर्म की बात कहते हैं? आप धर्म को बदनाम करने की बात कहते हैं। धर्म, मजहब, कोई कहीं महिला उत्पीड़न की बात नहीं कहता, कोई नशा और व्यभिचार की बात नहीं कहता, कोई गलत कुकर्मों को अंजाम देने की बात नहीं कहता। तो बेहतर यही होता कि हम लोग भारत के संविधान से, हम दुनिया में क्या कहें, अपने देश में जितने भी धार्मिक ग्रंथ हैं, अगर हम सबसे ऊपर अगर किसी चीज़ को मानते हैं तो वो भारत के संविधान को मानते हैं, जो बाबा साहब अंबेडकर ने समता मूलक समाज, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र, सेकुलरिज्म की बात की है, जो फंडामेंटल राइट्स भारत के जनता को दिए गए हैं, उसकी बात होनी चाहिए। तो वो बात नहीं करते। अब पता नहीं ये क्या खाते हैं कि वहाँ कुछ और बोलते हैं, यहाँ कुछ और बोलते हैं। बोलना तो एक ही जगह चाहिए, एक ही बात होनी चाहिए।
अगर ये रोटी खाते हैं तो रोटी का आ, ये गुण होना चाहिए ना। आप हाथरस वाली बात पर नहीं बोलते, आप दिल्ली में नाबालिग लड़की के साथ होता है पानी के लिए मंदिर में तब नहीं बोलते, आप बिल्किस बानो के मुद्दे पर नहीं बोलते, तो क्या है भैया, क्या मजबूरी है? कुलदीप शंकर जब पीड़िता का पूरा परिवार को ये डैमेज कर दिया तब भी नहीं बोलते, विराट कोहली पर ट्वीट कर देते, आम कैसे खाया जाएगा इस पर आप चर्चा करते। तो ये सब तमाम चीज़ें हैं, लोगों को दलगत भावनाओं से, जाति से, धर्म से ऊपर उठकर इसका विरोध करना चाहिए।
बिल्किस बानो के जो 11 अपराधी बताए जा रहे हैं वो ब्राह्मण जाति के बताए जा रहे हैं और बोल रहे हैं कि ब्राह्मण कभी भी गलत नहीं करता है और गलत नियत से नहीं करता है, तो ये सब क्या है?
रावण कौन था? रावण कौन था?
ब्राह्मण।
ठीक है, राम और रावण की राशि एक थी, ठीक है। रावण बहुत पढ़ा लिखा लोग था, ब्राह्मण था, लेकिन उसने क्या किया, भगवा पहनकर माँ सीता का अपहरण किया, तो वो कुकर्मी हुआ कि नहीं हुआ? भगवान राम ने नारी के सम्मान में ही तो रावण का वध किया ना। तो हमें रामायण अपना जो धर्मशास्त्र है, आप रामायण पढ़िए, गीता पढ़िए, कुरान पढ़िए, बाइबल पढ़िए, सरल गुरु ग्रंथ साहिब पढ़िए, नास्तिक शास्त्र पढ़िए, जो भी धर्मशास्त्र पढ़ेंगे उस पर सिर्फ इंसानियत की बात की गई है, जुल्म की बात की गई है कि जुल्म का हमेशा अंत हुआ है। ये भी जो भाजपा के सरकार में जो जुल्म हो रहे और उसको जो धर्म का प्रोपगंडा बताया जा रहा, इसका भी अंत होना निश्चित है।
आज़ादी के 75 साल मनाए जा रहे हैं ना सर, हिंदू राष्ट्र बन चुका है, आज़ादी के 75 साल मनाए जा रहे हैं, घर घर झंडा पहली बार जो है लोगों को आज़ादी का अमृत महोत्सव चखने को मिल रहा है।
ठीक है, भाजपा की जो प्रवक्ता थी वो चैनल में क्या बोली कि निन्यानवे साल की आज़ादी भीख में मिली है। कंगना रनावत, जो कंगना रनावत 2014 में असल आज़ादी की बात कह रही थी, तो 75 साल कैसे मनाया गया? और हमें जहाँ तक याद है, मेरी उम्र 42 साल होने को है, तो हमने जो देखा 42 साल के दरमियान, 42 साल से तो कोई नरेंद्र मोदी जी की सरकार नहीं है, लेकिन झंडा तोलन जब हम लोग पहली दूसरी तीसरी में पढ़ते थे तब भी हम झंडा फहराते थे। देखिए झंडा का क्या सेंस है, झंडा फहरा देना, झंडा सरकारी खर्चे से ये कर देना, उससे एक्चुअली क्या हुआ है कि जो खादी के झंडे बनते थे, ये झंडे नहीं बना के प्रधानमंत्री के जो व्यापारिक मित्र हैं उन्होंने जो चाइना से मंगाया है उसकी बिक्री इन्होंने करवा दी। राशन तभी मिलेगा जब आप झंडा लोगे, बीजेपी कार्यालय से झंडा लो, पूरा देश बेचते बेचते इन्होंने झंडा बेचने पर लग गए। झंडा का जो उद्देश्य है, जो हमारा तिरंगा झंडा जो आज़ादी का प्रतीक था, झंडा क्यों फहराया जाता था? देश को आज़ाद कराने के लिए। तो निश्चित तौर पर उस झंडे का जब हम आज़ाद हुए तो आज़ाद हुए तो अब तो गोरे अंग्रेज़ों को हमारे बाप दादाओं ने इसलिए पहचान लिया, भारत माँ के वीर सपूतों ने में क्यों गोरे थे, हम काले अंग्रेज को पहचान ही नहीं पा रहे, कंफ्यूज हैं। गोरे अंग्रेजों का बनाया हुआ हावड़ा का पुल आज भी जस है, लेकिन हमारे काले अंग्रेजों का बनाया देख लीजिए।
काले अंग्रेज कौन है?
तो जो गोरे जो उसी टाइप से जो काम करते हैं, जो डिवाइड एंड रूल की बात कहते हैं, वही ना काला अंग्रेज है। गोरे अंग्रेजों का था लूटो, लूट मचाओ, फूट डालो और लूट डालो, तो ये यही काम कर रहे हैं। तो काले अंग्रेज हुए कि नहीं हुए बताइए आप। नर्मदा नहर परियोजना का जो नहर बना वो ध्वस्त कैसे हो गया टेस्टिंग में? बुंदेलखंड की सड़क कैसे टूट गई? अभी मध्य प्रदेश में कैसे टूट गई? कोई कागज का थोड़ा ना बना था, रुई का थोड़ा ना बना था। भारत माँ के वीर सपूतों ने फांसी के फंदे को इसलिए चूमा था, काला पानी की सजा इसलिए माने सहा था कि हमारा मुल्क आज़ाद होगा, हमारा मुल्क बेहतर होगा, विश्व में नाम होगा। तो 2014 तक जो भारत था विश्व की तीसरी शक्ति थी। आज 2022 के भारत को देख लीजिए, हम बांग्लादेश से पीछे हो गए। हम सवाल भी नहीं कर सकते हैं। अगर संसद को जो संसद सदस्य हैं लोकतांत्रिक पार्टियों के, उनको सदन में नहीं बोलने दिया जाएगा। रोजगार के मामले पर, महंगाई के मामले पर, सुरक्षा के मामले पर, शिक्षा के मामले पर आप वहाँ बहस नहीं कीजिएगा। हम जैसा देश का नागरिक नहीं पूछ सकता है, आप जैसा सोशल मीडिया के लोग दिखा नहीं सकते हैं। सरकार ये सब तय करेगा तो काहे का लोकतांत्रिक व्यवस्था है। हम तो उस बिहार से आते हैं जहां लोकतंत्र विश्व में पहला लोकतंत्र देने वाला बिहार है। तो आप सोच लीजिए।
तो वही झंडे की अगर बात MODI जी करते हैं तो यति नरसिंहानंद का आप नाम जानते होंगे, उन्होंने तो बहिष्कार ही कर दिया तिरंगे का कि बहिष्कार करो और जो है घर घर भगवा फहराओ।
देखिए, ये सरकार समझिए, निश्चित तौर पर ये प्रधानमंत्री को फैसला लेना चाहिए कि झंडा के लिए जिन लोगों ने अपनी कुर्बानी दी, जिन्होंने अपने परिवार को सर्वस्व छोड़ दिया, आज उन लोगों का अपमान है।
तो यानी ये देश विरोधी है।
यति नरसिंहानंद जैसे लोगों पर निश्चित तौर पर अगर ये मुसलमान होते तो इन पर एनएसए लगता, यूपीए लगता। झंडे का अपमान कैसे कर सकता है? आप साधु हैं, आप धर्म का प्रचार कीजिए, आपको कौन मना कर रहा है? लेकिन जो राष्ट्रीय ध्वज है, आप उसका बहिष्कार करना मतलब आप देश का बहिष्कार कर रहे, हमारे प्रधानमंत्री का अपमान कर रहे, तो ये तिरंगे का अपमान, देश के प्रधानमंत्री का अपमान, राष्ट्रीय ध्वज का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान। निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री जी की कमजोरी यहाँ झलकती है कि प्रधानमंत्री उस पर कार्रवाई नहीं कर रहे हैं।
जो जिस तरीके से अभी महंगाई जो है बढ़ रही है, चरम पर है, शिक्षा आप देख रहे हैं शिक्षा व्यवस्था पर किस तरीके से मार पड़ रही है, लगातार जीएसटी खाने पीने की चीज़ों पर लग रही है, दही पनीर जैसी चीज़ें जो दूध इस्तेमाल किया जाता है घर में, हर कोई इस्तेमाल करता है, बच्चे के लिए इस्तेमाल किया जाता है, वो सब उस पर जीएसटी लग रहा है, ये सब क्या है?
देखिए, प्रधानमंत्री जी को कम से कम उस छोटी सी बच्ची की जो दिल की पुकार थी, उस पर संज्ञान लेना था कि प्रधानमंत्री जी मैगी महंगे हो गए, अब मम्मी से मांगने पर मैगी नहीं देती, पेंसिल, रबर, शॉर्पनर सारे महंगे हो गए। प्रधानमंत्री जी चूंकि पारिवारिक आदमी नहीं है, उनका घर परिवार नहीं है, अगर होता तो एक शादीशुदा आदमी, एक पारिवारिक आदमी ही परिवार की व्यथा को समझ सकता है। कमाइयों में कमी हुई, बेरोजगारी 45 साल के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया, और अब अब आटा पर जीएसटी लगा दिए, दही पर लगा दिए, छाछ पर लगा दिए, मतलब वो तो आप प्रधानमंत्री जी कह रहे थे ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, तो आप हमको क्यों नहीं खाने दे रहे? आप नहीं खाने देते तो रामदेव को रोकते, आप विजय माल्या को रोकते, नीरव मोदी को रोकते, ऋषि अग्रवाल को रोकते, बधवा ग्रुप वाले को रोकते, तो उसको तो खाने भी दिया और पैक करा के ले जाने भी दिया, तब तो आपने रोका नहीं। आपको पता है सत्रह बैंकों से कपिल बधवा ने साढ़े चौंतीस हजार करोड़ रुपए की बेईमानी की, तेईस हजार आठ सौ बयालीस हजार करोड़ रुपए तो ऋषि अग्रवाल लेके भाग गए, और उनको सरकार ने दो दो जगह मोदी सरकार ने ज़मीन दिए, उनको कोरिया लेकर गए बिजनेस समिट में। तो ये प्रधानमंत्री जी को बताना चाहिए। और प्रधानमंत्री का पद गरिमा का पद होता है। प्रधानमंत्री चूंकि पूरे देश के प्रधानमंत्री हैं, सिर्फ अडानी अंबानी के प्रधानमंत्री तो है नहीं कि सिर्फ उन्हीं के लिए 24 घंटा सोचते हैं।
दो हजार रुपए का जुर्माना लगाया तो है, दो हजार रुपए का जुर्माना लगाया जो भागे हैं नीरव मोदी जी, उनके ऊपर दो हजार रुपए का जुर्माना लगा दिया, पाँच महीने की जेल बता दी।
क्या देखिए समझिए, वो लेके कितना गया, उनकी जो संपत्तियां हैं, क्या प्रधानमंत्री उनको कुर्क नहीं, कुर्की का आदेश नहीं दे सकते? ऐसा कानून सदन में नहीं पारित कर सकते? प्रधानमंत्री को नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, ऋषि अग्रवाल समेत जितने भी लोग थे, उनकी जो संपत्तियां यहाँ है, उन संपत्तियों संपत्तियों को अगर समय रहते जब्त कर लिया जाता। आपने देखा होगा कोरोना काल में अपने ही देश के लोग अपने घरों तक नहीं जा पाए, तो ये कौन लोग हैं और किसके इशारे पर इन लोगों को देश छोड़ने की इजाज़त दी गई और ये लोग देश छोड़कर चले गए? होम मिनिस्ट्री क्या कर रहा था आप बताइए? नागरिक उड्डयन मंत्रालय क्या कर रहा था? डिफेंस मंत्रालय क्या कर रहा था? गया होगा, अगर बाई रोड भी गया होगा तो चारों तरफ तो सीमा की सुरक्षा खुद प्रधानमंत्री जी कहते थे कि केंद्र के हाथों में होता है, तो अब कैसे चला गया? कैसे ऋषि अग्रवाल देश छोड़ के गया? कैसे नीरव मोदी, मेहुल चौकसी भाग गया? ये तो चौकीदार सोता रहा, हम भी चौकीदार, हम भी चौकीदार, तो चौकीदार कहाँ था जब ये नीरव मोदी, मेहुल चौकसी भाग गए? ये पूछता है भारत।
काम करते हैं ना, बारह चौबीस चौबीस घंटे काम करते हैं। घड़ी के नीचे फोटो नहीं देखी आपने कितना बज रहा था, और काम करते हैं मोदी जी।
ये तो शुक्र है कि मोदी जी बाकी के जो छः घंटे हैं जो मोदी जी काम नहीं करते, नहीं तो आज हमारी चड्डी बिक गई होती, हम पेड़ के पत्ते पहन रहे होते, हम जंगली जानवरों के शिकार कर रहे होते, हम पत्थरों को रगड़ कर माचिस की जगह आग पैदा कर रहे होते। ऐसा नहीं होता ना।
आप अगर 18-18 घंटे काम करते हैं तो आपसे तो बेहतर मनमोहन सिंह जी थे कि उनके समय में देश जो था विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था थी। हमारी गिनती अमेरिका से हो रही थी, जापान से हो रही थी, हम उसको टक्कर दे रहे थे, हम तो बांग्लादेश से पीछे हो गए। तो आपका 18 घंटा मेहनत करने का क्या फ़ायदा, सवाल है ना। तो फिर
तो अभी आज जो है यहाँ पर ही जो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा है वहाँ पर झंडे के अपमान के चलते कुछ लोग हिंदू संगठन के आए तो झंडे का अपमान बता रहे थे, लेकिन यही वो लोग हैं जब मासूम की हत्या हो जाती है तो ये लोग कहीं बिलों में छुप जाते हैं। वहीं जब कन्हैया लाल जैसे का हत्या हुई तो यही कपिल मिश्रा जी हैं, एक करोड़ इकट्ठा करके दे दिए, मगर अब जो है मासूम की हत्या हुई है तो पाँच लाख का ऐलान कर दिया, पचास लाख जबकि वहाँ की सरकार दे रही थी, राजस्थान की सरकार। तो ये दलित में जबकि सबको समान संविधान के तहत चौदह जो फोर्टीन आर्टिकल है, आर्टिकल फोर्टीन के तहत सबको समानता का अधिकार है, तो ये दलित के लिए कानून अलग और कन्हैया लाल जैसे के लिए कानून अलग, ये ऐसे क्यों?
देखिए, निश्चित तौर पर संविधान सर्वोपरि है। दूसरी बात, इन जो भाजपा आरएसएस के लोग हैं इनको गुरुद्वारों में ले जाइए। गुरुद्वारों में जैसे छुआछूत खत्म करने के लिए लंगर सेवा है, आप मंदिरों में कीजिए, आप मस्जिदों में कीजिए, समाज से छुआछूत तो दूर कीजिए। और फिर हमारा संविधान जब सबको बराबर का अधिकार देता है, जब आप एक करोड़ रुपया उसे दे सकते हैं तो उन दलित बच्चों को घर पर क्यों नहीं दे सकते? और वो आरएसएस का स्कूल है, आरएसएस द्वारा संचालित। समझिए, उन्नीस सौ बावन में शिशु मंदिर का स्थापना हुआ था गोरखपुर से। अब समझिए कि वो टीचर जो छैल सिंह, जिसने उस बच्चे को मटका कितने का आता है, सौ रुपये का, ये तो कॉमन सेंस की बात है ना भाई, वो भी तो है इंसान ही। और भगवान श्री कृष्ण ने कहा नर ही नारायण है, तो जब नर ही नारायण है, इंसान ही भगवान है, तो वो आरएसएस के जो शाखा में लाठी डंडा लेके भांजने वाला मटका छूने से उस बच्चे को मौत के घाट क्यों उतार दिया, सवाल उठता है। तो उस पर सीधा सजाए मौत जैसी सजा देनी चाहिए ताकि दूसरा आदमी इस तरीके का कुकर्म करने का साहस ना करे।
मगर लगातार जो अभी उसका मामला ठंडा भी नहीं हुआ था तो दूसरी वहां पर टीचर को है जो पेट्रोल डाल के जला दिया गया, वो भी दलित समाज से आती हैं।
निश्चित तौर पर मध्य प्रदेश में भी ऐसी घटनाएं हैं, उत्तर प्रदेश में भी ऐसी घटनाएं हैं, पूरे देश में हैं। ये मानवता को कलंकित करने वाली और देश को बदनाम करने वाली ये घटनाएं हैं। जो लोग जाति और धर्म के नाम पर इंसानियत को शर्मसार करते हैं, उन लोगों की जगह जेल का सलाख होना चाहिए, ना कि उन्हें सम्मानित करना चाहिए। कुकर्मी चाहे किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, सबको समान रूप से सजा मिले और ताकि वो माने दुस्साहस ना कर सके। ये नहीं कि आप अपने फ़ायदे के लिए तिरंगा यात्रा निकाल दीजिए कठुआ में, कभी कहीं निकाल दीजिए, तो ये सब सरासर गलत है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। अभी हमारे साथ थे PANKaj SHRIVASTAV जी, जिन्होंने बताया किस तरीके से लगातार जो भाजपा सरकार है अपने नेताओं के लिए किस तरीके के कानून रखती है और वहीं जब कोई दोषी पाया जाता है तो कैसे उनको मालाएं पहनाकर और मिठाई खिलाकर उनके आचरण को अच्छा बताकर जो है उनकी रिहाई कर देती है। तो सोचिए किस तरीके का दुष्कर्म किया जाता है बिल्किस बानो के साथ और किस तरीके से एक छैल सिंह अध्यापक जो गुरु होता है, जो माँ बाप के बाद एक गुरु ही जो है शिक्षा का जो गुरु होता है उस बच्चे का, तो वो वही हत्या कर देता है। सोचिए वो हत्यारा अब जो है लगातार वहाँ पर जो है टंकी मटकी ये सब दिखाई जा रही है, मटकी जो है गायब कर दी जा रही है, लगातार सबूत मिटा दिए जा रहे हैं। तो आखिर ये सब चल क्या रहा है? आप भी जानते हैं कि वो आखिर स्कूल किस शाखा में आता है, तो उसी के चलते ये लगातार इस तरीके के कृत्य लगातार होते जा रहे हैं और लगातार ऐसी घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है। अभी ये घटना थमी भी नहीं थी कि उत्तर प्रदेश में भी एक ऐसे ही बच्चे को जो है मौत के घाट उतार देती है टीचर। तो आप सोचिए किस तरीके से ये लगातार इसी भाजपा सरकार और सरकार के अंदर देखते हुए ये सब घटनाएं हो रही हैं, लेकिन सत्ता में बैठी सरकार लगातार इस चीज़ों को नकार रही है, लगातार इनके ऊपर पर्दा डालती हुई नजर आ रही है। तो इसी के साथ देखते ही Janhit Awaz, मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ मैं पूजा, दिल्ली।